हाई अबनेदों वेल्कम वैक्तित तो आज की वीडियो में आपके साथ के लिए करने वाली हुँए आपको मेकप लाइग क्या रखना होता है क्या करोगे तो आपका स्ट जो फेस आपके जो है वो मेकप के लिए रैडि हो जाएगी तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर प्रोशेश होता है जो आपकी स्किन पर होना चाहिए जिससे आपका मेकप लॉंग लास्टिंग हो मेकप ब्लैक नहीं पड़े और बाद में अगर मेकप डल भी होता है तो उसको आप कैसे ठीक करोगे सब कुछ इस वीडियो में क्लियर होने वाला तो वीडियो को कर दीजिए जाले तो फिंट्स मेकप करने से पहले जो स्टैप होते हैं उन चीजों की बात कर लेते हैं सबसे पहली बात क्लियंजिंग तो आपको करना ही करना है क्लाइंट अगर बहार से आया है तो बेसक पता ना चले लेगिन उनकी स्किन पर डाइट धूल मिटी एक्श्ट्रा करने से पहले ड्लाइक्त करना है अगर आप चाहते हो कि आपका लॉंग लास्टिंग रहे रहे अएड बिल्कुल भी डळना पड़े तो आपको स्कर्विंग करनी ही करनी है कोई भी है आपको स्क्रब करना है प्लेंग काईसे करना है वह बता ली हूं है स्क्रब करने के लिए पहले अपने फेस पर अच्छे से गुलाब जल या पानी अप्लाई करो पानी ले रहे हो तो आरो वाटर होना चाहिए फिल्टर कुंकि जब स्क्रब करते हैं बहुत हलकी हाथों से अप्लाई करने हैं विल्कुल हलके आथों से ज्यादा जों से नहीं करने हैं विल स्कीन चहिल भी सकती है क्योंकि एसके पाद से केमिकल अप्लाई करना है फेस पर आने की मेकप अप्लाई करना है मेकप अप्लाई करते हैं हम लोग बहुत ज़्यादा अच्छा प्रोड़क्ट यूज करेंगे तो हमारा मेकप लॉंग लास्टिंग हो गया ऐसा कुछ भी नहीं है आप नॉर्मल ब्रेंट के भी मेकप प्रो कि अप्लाई करते हैं लेकिन मेकप करते टाइम आप अप्लाई एक बार कर दिजेगा बिल्कुल अल्ग के आथ उसे कोई हाम ना पहुंचे कि अप्लाई करते हैं ज्यान देना है यहीं पर हमारे ओयल की ज्यादा प्रॉब्लम होती है तो इस पर आपको ज्यादा फोकेस करना है देन इसको साफ कर लेना है उसके बाद फेस को अच्छे से ड्राइए करना है यह मारा सेकेंड स्टैप हो गया मेकप करने से पहले स्किन को रैडी करने के लिए फर्स्ट था क्लेंजिंग में अच्छा सा टोनर लेना है और अपने फेस पर अप्लाई करना है, टोनर नहीं है तो आप गुलाब जल भी यूज कर सकते हो, एक चीज़ का ध्यान रहते हैं, गुलाबरी जो है, उसका गुलाब जल अपना ही उज़ करें, क्योंकि गुलाबरी का जो प्रोड़क्ट गुलाबजल है, वह वह ने कई काफी रैसे जा जाते हैं चक्ते चक्ते से अजीब बन जाते हैं तो गुलाबरी का चोड़के आप कोई भी गुलाबजल अपलाई करोगे दो बिनिट तक छोड़ोगे ताकि अच्छे से जो टोनर है वो आपके स्किन में एब्सराइजर लोगे लेक में पीछ मिलका काफी टाइम से दिखा रही हो अगर आप मेरी वीडियो लॉंग टाइम से देख रहे हो तो आपको पता होगा थोड़ा सा मोस्टराइजर लेना है क मोस्टराइज जीडि अपने अपने फेस को अच्छे से किया है तो क्या हम लोग पॉट्स हेम कर शक्ते हैं तो इसका अंसर ह牌 नहीं बिल्कुल नहीं कर सकते हो तो झाल्स अब्सक्तमिनीर होगा प्राइमर की ड्लेंडिंग बिल्कुल अच्छा वह अच्छा चाहर श्कांघ स्कांद्र से बिल्कुल अलग मौसचार वेरे किकी एप्राइमर मेल करना हुआ तो आप मेकप अप्लाई करना है, तो इस तरीके से आप अपने स्किन को रेडी करोगे, मेकप करने से पहले, ताकि आपका मेकप जो है वो काला ना पड़े, मेकप जो है वो लॉंग लास्टिंग हो, एंड नेक्स टेप जो है वो प्राइमर, तो प्राइमर को भी अप्लाई क तो मैं भी मेंग अधी बता रहे हूं आपको स्रिफ मैं यह बता दिनुकि आप मेंगप करने से पहले अपने स्किन को रैडी कैसे करऊए ओके इसके बाद हम लोग प्राइमर करेंगे दो श्टिप्स और देती हूं जब भी आप मेंगप कर लेते हो तो थोड़े देर के बाद आपको अपने make-up पे make-up करने के 2 minutes के बाद आपको अपने make-up पे कोई अच्छा सा make-up setting spray यूज करना है इतनी दूरी से निख नपने cop निकल जाएगा इसलिए दूर से apply करना है और उसको छोड़ देना है उसके बाद आपको beauty blender लेना है tap tap करना है है जो भी extra product होगा वो आपकी skin से निकल जाएगा और जो सकी लिए के लिए जिता जबूरी product है वह आपके skin पर सेट हो हजएगा makeup fixe apply करने के बाध इसके पड़की क्विक्षक कर दिखता है कि थोड़ी train के बाद हमारा थोड़ा सा अच्छा नहीं दिख रहा था वो दुबादा से fresh एंड लगेगा बहुत ज्यादा अच्छे से make-up किया हुआ है तो अगर आपका make-up थोड़ी दिखने लग जाए तो आप क्या करोगे आप compact powder अपने face के apply कर दोगे बहुत ज्यादा नहीं बस apply करो उतना कि अपका face जो है वो fresh दिखे और next step जो होगा लिप की care करना तो जैसे हमारे face के लिए प्राइमर होता है वैसे ही लिप के लिए भी होता है तो अगर लिप के लिए नहीं है तो आपको लिप बाम लगा सकते हो लिप मौशायजर लगा सकत तो जैसे हमने अपने face का scrub किया सेम तरीके से आपको अपने lip का भी scrub करना है कई किसे में क्या होता है हमने आपने ब्राइडर्स बगारा लोगों के लिप्स्ट देखे होंगे जो की काफी black होते हैं और direct black lips पर लिप्स्टिक apply करते हो तो लिप्स्टिक का जो perfect shade होता है जो original shade होता है वह चेंज होके थोड़ा सा अलग दिखता है और जो लुक होता लिप्स्टिक का वह professional नहीं दिखता है तो उसके लिए आपको क्या करने है अपने लिप्स को प्राइमर अप्लाई करना है आपको अपने लिप्स पर अपने face पर अप्लाई करना है उसके बाद जो है वह काफी अच्छा दिखेगा और बहुत ही प्रोफेशनल दिखेगा इन साथी चीजों का ध्यान दखना है मेकप स्टार्ट करने से पहले और मेकप के लिए अपने स्कीन को अच्छे से रैडी करने के लिए तो आई होब कि आज की वीडियो जो है उसको आपको लिए सब चीजों की नौलेज ना हो तो इतना आप बता नहीं सकते आज कर टाइम बहुत कम होता है तब के पास आप मेरी वीडियो सेर कीजिए उन लोगों को और सारी जानकारी देजिए और जिनको भी पार्लर से देट काम सीखना है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि क्योंकि मैं इसी तरीकी की वीडियो डेव आइडिया अपने चैनल पर लेकर आते रहती हूं प्लीज सपोर्ट में गाइस थैंक्स फॉर वाचिंग लाव यौल बाबाई